हेलो दोस्तों, welcome back to a new video. तो दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को पता है कि वन मित्र के फॉर्म भरना शुरू है और कई लोगों ने अभी तक फॉर्म भर भी लिए होंगे। तो अब इस कुछ महत्वपूर्ण रूल्स निकल कर आए हैं, तो सोचा आप सभी को इस बारे में बता दें। तो चलिए फिर बिना वक्त जाया किए जल्दी से वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले वीडियो की हेडलाइन देख लेते हैं। 30 मिनट में 5 किलोमीटर दौड़ पूरी करने वाले ही बनेंगे वन मित्र। इसी के साथ महिलाओं के लिए डेढ़ किलोमीटर दौड़ 10 मिनट में पूरी करना जरूरी। तो चलिए अब जानकारी डिटेल में सुनते हैं। वन मित्र योजना के तहत 30 मिनट में 5 किलोमीटर दौड़ पूरी करने वाले पुरुष और 10 मिनट में डेढ़ किलोमीटर दौड़ पूरी करने वाली महिलाएं ही पात्र होंगी। शारीरिक दक्षता जांचने के लिए दौड़ होगी। वन मित्र बनने के लिए पात्रता क्वालिफाइंग रखी गई है, ये स्पर्धा नहीं होगी। दो हज़ार इकसठ पदों के लिए हो रही भर्ती के लिए संबंधित क्षेत्र के एस डी एम की अध्यक्षता वाली कमेटी साक्षात्कार लेगी, कोई लिखित परीक्षा नहीं होगी। 30 दिसंबर तक इन पदों के लिए आवेदन कर सकेंगे। भर्ती के 100 अंक होंगे। इसमें बारहवीं कक्षा के प्राप्त अंक के आधार पर 75 में से अंक मिलेंगे। बारहवीं में 50 फीसदी अंक हैं तो 50 गुणा शून्य दशमलव सात पाँच तीन सात अंक मिलेंगे। एनडब्ल्यूएस या बीपीएल के लिए दो अंक, एससी, एसटीओबीसी के लिए दो अंक, NCC, NSS, Bharat scout and guides के लिए दो से पाँच अंक, राष्ट्रीय स्पर्धा के विजेता को पाँच, विधवा, एकल महिला को तीन, सिंगल गर्ल चाइल्ड तीन, साक्षात्कार के दस अंक मिलेंगे। आवेदनकर्ता का बारहवीं पास होना अनिवार्य है और उम्र 18 से 25 साल के बीच होनी चाहिए। पुरुष आवेदक की लंबाई एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर और महिला की लंबाई 150 सेंटीमीटर होनी चाहिए। प्रार्थना पत्र के साथ उम्र, शिक्षा, हिमाचली मूल निवासी प्रमाण पत्र लगाने होंगे। आवेदन पत्र पर एक फोटो भी लगानी होगी। बिलासपुर वन वृत्त में 124, चंबा एक सौ अट्ठानवे, धर्मशाला 209, हमीरपुर में एक सौ चौरानवे, कुल्लू 140, मंडी में 309, नाहन में 216, रामपुर में एक सौ चौंसठ, शिमला 240, सोलन 108 वन मित्र भर्ती होंगे। वन्य प्राणी विंग धर्मशाला में 30, शिमला में 77 और शमशी कुल्लू में बावन वन रक्षक रखे जाएंगे।